नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। प्रधानमंत्री Narendra Modi 8 जुलाई के आसपास रूस जाने वाले हैं, तो मॉस्को जाने वाले हैं प्रधानमंत्री, तो अमेरिका क्यों चिढ़ पड़ा है? आपको मैं पूरी रिपोर्ट बताती हूं। बहुत बड़ी खबर है और यह खबर दिखाती है कि America is never trustable. America पर कभी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता है। वो अपने आप को महान समझता है, अपने आप को सर्वशक्तिमान समझता है और भारत जब से मजबूत हुआ है उसकी नजर भारत पर है ही। यही वजह है कि भारत से अपने संबंध प्रगाढ़ करने के लिए अमेरिका कोशिश तो करता है, लेकिन अगर भारत कुछ स्टेप लेना चाहता है तो अमेरिका को तीखी मिर्ची लगती है। आपको बता दें कि 8 जुलाई के आसपास, हालांकि अभी डेट सामने नहीं आए हैं, मॉस्को जाने वाले हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi. मॉस्को जाएंगे अपने फ्रेंड, सो कॉल्ड फ्रेंड नहीं, अपने रियल फ्रेंड पुतिन। देखिए, पुतिन से बहुत अच्छी दोस्ती है और आज से नहीं है, ये दशकों पुराना है ये रिश्ता भारत और रूस का। और देखिए, अभी रूस और यूक्रेन के युद्ध में भले भारत ने कहा कि हम शांति की मनोकामनाएं करते हैं, लेकिन कभी भी खराब बातें रूस के खिलाफ भारत ने नहीं कही। जी ट्वेंटी समिट जब भारत में हुआ था उस वक्त भी रूस की आलोचना कई देशों ने की थी। उस वक्त भारत ने रूस का सपोर्ट किया था और रूस के खिलाफ एक वर्ड्स भी नहीं गए थे। और यही वजह है कि पुतिन से अपने रिश्ते प्रगाढ़ करने पीएम Modi जाने वाले हैं। अंतिम बार पांच साल पहले पीएम Modi रूस गए थे, पांच साल के बाद जाने वाले हैं। आपको बता दें कि भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi रूस 2019 में गए थे और अब अमेरिका ने अपने एक रिपोर्ट में यह कहा है कि भारत अल्पसंख्यक के घर तोड़ता है, भारत बुलडोजर चलाता है। और ये कोई और नहीं, जहर उगलते नजर आए हैं अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी। और देखिए यहां पर ये कह रहे हैं कि भारत जो है, भारत में अल्पसंख्यक सुरक्षित नहीं है। इनको क्या जरूरत है अभी इस रिपोर्ट को बताने के लिए? और ऐसा तो है नहीं भारत में अवैध निर्माणों को ध्वस्त किया जा रहा है, विकास के लिए ध्वस्त किया जा रहा है। चलिए, कम से कम यहां नस्लभेदी टिप्पणियां तो नहीं होती हैं जो अमेरिका में होती है। तो अमेरिका पहले अपने आप को क्यों नहीं देखता है? और देखिए, मैं आपको बता दूं, ये रिपोर्ट बहुत संगीन आरोप लगाने वाले हैं दर्शकों। ये भारत के खिलाफ जहर उगलने के लिए अमेरिका का चरित्र सामने दिखा रहा है। और ये कह रहे हैं भारत में धार्मिक स्वतंत्रता नहीं है। इनको बहुत पता है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता है या नहीं है। भारत की जनता इनको खरी खोटी सुना रही है और भारत ने लिखा है कि अमेरिका पर कभी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। ये जनता की आवाज है जो मैं आपको बता रही हूं। हालांकि प्रधानमंत्री की तरफ से कोई टिप्पणी अमेरिका के लिए नहीं आई, या BJP के नेताओं की तरफ से नहीं आई, एनडीए की तरफ से नहीं आई, Congress की तरफ से नहीं आई है। लेकिन जो यहां पर अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन कह रहे हैं वो सरासर गलत है। और ये और कुछ नहीं, आठ जुलाई के आसपास जाने वाले हैं रूस प्रधानमंत्री, इसी को लेकर तीखी मिर्ची लगी है। अंतिम बार मैं आपको बता दूं, अभी तीन साल पहले पीएम Modi की मुलाकात हुई थी रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से। पुतिन भारत आए थे 2021 में और 2021 में दोनों की बहुत अच्छी मुलाकात रही थी। द्विपक्षीय वार्ताओं पर कई जगह हस्ताक्षर हुए थे और अभी जो रूस जाने वाले हैं प्रधानमंत्री, मैं आपको कार्यक्रम बता रही हूं, यहां रूस के तरफ से क्लियर किया गया है कि हम भारतीय प्रधानमंत्री Narendra Modi के स्वागत के लिए अग्रसर हैं, हम स्वागत की तैयारी कर रहे हैं और 8 जुलाई के आसपास उनका दौरा होने वाला। दर्शकों, केवल एक दिन के लिए भारत के प्रधानमंत्री पीएम Modi का दौरा रूस में होने वाला है। अब मैं आपको बताती हूं कि ये क्या कह रहे हैं अमेरिका। अमेरिका के विदेश मंत्री क्या कहते हैं, एंटनी ब्लिंकन जी। एंटनी ब्लिंकन को लगता है कि मुसलमान सुरक्षित नहीं है। एंटनी ब्लिंकन को लगता है कि अल्पसंख्यक जितने भी हैं भारत में, दे आर नॉट सेफ. और देखिए क्या कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि मुसलमानों और ईसाइयों पर हिंसक हमले भारत में हो रहे हैं, बुलडोजर चलाया जा रहा है, घर तोड़े जा रहे हैं और कह रहे हैं यहूदी और मुसलमानों के खिलाफ दुनिया भर में बढ़ती कट्टरता पर हम चिंता जताते हैं। हालांकि ये बात उन्होंने भारत को लपेटे में नहीं लिया, ये बात बा-, बाकी देशों को लपेटे में लेते हुए देखा। अमेरिका ये चाहता है कि वो हमेशा सर्वशक्तिमान बना रहे। एक बात मैं आपको और बता दूं, अभी चीन से कन्नी काटी है भारत ने, क्योंकि वहां चीन और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री एक साथ मिलने वाले हैं और यहां खबर यह थी कि भारत के प्रधानमंत्री उज्बेकिस्तान जाने वाले हैं, लेकिन अब 2800 किलोमीटर दूर रूस का दौरा जरूर करेंगे। और देखिए अभी-अभी भारत में तमाम अभी एनडीए की सरकार बनी, इसके साथ शपथ ग्रहण समारोह भव्य तरीके से हो रहा है, लगातार कार्यक्रम है। और यही वजह है कि जब इन सब मसलों से एनडीए सरकार निपट जाएगी उसके बाद रूस का दौरा करने वाले हैं पीएम Modi. आपको मैं एक बार और डिटेल बताती हूं कि क्या कह रहे हैं एंटनी ब्लिंकन और ये भारत की चिंता बढ़ाने वाली क्यों है। पहले तो आपको याद होगा कि चीन से रिश्ते रूस के बढ़ रहे हैं। अभी हमने बीते दिन देखा था कि चीन से रूस के रिश्ते बढ़ रहे हैं और भारत इसको लेकर भी थोड़ा टेंशनाइज था, लेकिन भारत चीन को यह आईना दिखाना चाहता है कि हमारी दोस्ती अटूट है और यही वजह है कि पीएम Modi चीन को छोड़ रूस का दौरा करने वाले हैं। आपको बता दें पहले जो टाइम टेबल रूटीन आया हुआ था और पहले जो यहां पर प्रपोजल्स थे, कहा जा रहा है कि एक शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री शामिल होंगे शी जिनपिंग के साथ और इसके साथ वहां, अ, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री मौजूद रहेंगे। लेकिन पाकिस्तान को भी आईना दिखाता है भारत और अभी-अभी जो हमले हुए हैं उसके बाद से भारत और चिढ़ा हुआ है पाकिस्तान से। और चीन, चीन जो हमेशा से तलखिया टिप्पणी भारत के खिलाफ तेज करता रहता, तो चीन से भी किनारा किया है पीएम Modi ने। आपको मैं बता दूं, रिपोर्ट में, अमेरिकी रिपोर्ट में पाकिस्तान का जिक्र है। रूस यूक्रेन युद्ध में भारत ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ा था रूस का सपोर्ट करने में। अमेरिका को तब भी तीखी मिर्ची लगी थी। पाक, और जब आपको बता दें पश्चिमी देश रूस को यहां घेर रहे थे, अमेरिका चुप था, अमेरिका को कोई फर्क नहीं पड़ा था। अमेरिका चाहता था रूस कमजोर हो, लेकिन देखिए रूस वो ताकत है जो एक बार फिर से उभर पड़ा।
यही वजह है कि दशकों पुरानी दोस्ती एक बार फिर से भारत और रूस के साथ प्रगाढ़ हो रही है। अमेरिका को इस बात की टेंशन है कि भारत के प्रधानमंत्री रूस क्यों जा रहे हैं। चीन को इस बात की टेंशन है कि भारत के प्रधानमंत्री इधर क्यों नहीं आ रहे हैं, रूस क्यों जा रहे हैं। आपको बता दें 8 जुलाई के आसपास पीएम Modi का निश्चित दौरा होने वाला है और इसी को लेकर वहां तैयारियां तेज हो रही हैं। यहां पर एंटनी ब्लिंकन एक और जहर उगलते बयान दिए हैं, कह रहे हैं यहां हमने देखा है भारत का ऐतिहासिक प्रतिद्वंदी पाकिस्तान है, लेकिन इस निंदा कानूनों की उन्होंने निंदा की, कहा कि असहिष्णुता और घृणा के माहौल को बढ़ावा देने में भारत मदद करता है। उन्होंने कहा ईसाइयों पर, मुसलमानों पर अटैक हो रहे हैं, बुलडोजर किया जा रहा है, उनके जमीन को, घरों को तोड़ा जा रहा है। कह रहे हैं इस कारण भारत में भीड़ हिंसक है। मतलब कि अमेरिका तीखी नजर रखता है भारत के अंदर और यहां पर बैठे Rahul Gandhi अमेरिका जाकर बताकर आते हैं कि हमारे लोकतंत्र पर हमला है, यानी कि घर का भेदी लंका जाए और भारत के लोग ही बाहर जाकर भारत के लोकतंत्र को कमजोर दिखाते हैं। और यही वजह है कि आज अमेरिका कह रहा है भारत में अल्पसंख्यक समुदाय सुरक्षित नहीं है। एक बात मैं आपको और जोड़कर बताऊंगी तब आपको समझ में आएगी बातें कि आखिर क्यों Congress का इसमें हाथ है। अभी अभी Congress जब यहां विदेश यात्रा Congress के सो कॉल्ड नेता कर रहे थे तब उन्होंने ये बात कही थी भारत में अल्पसंख्यक अटैक पर है, minorities are under attack in India, ये स्लोगन चलाया गया था और यही स्लोगन चलाया गया था जब पीएम Modi ने कटाक्ष किया था। दर्शकों, ये वजह है कि आज अमेरिका आंख दिखा रहा है और अमेरिका कह रहा है कि भारत में माइनॉरिटीज सुरक्षित नहीं है और यही वजह है कि रूस का दौरा करने पर इधर शी जिनपिंग भी चिढ़ गए हैं, पाकिस्तान चिढ़ा पड़ा है और अमेरिका भी चिढ़ा पड़ा है। अब अमेरिका पर भारत भरोसा नहीं करेगा। हालांकि बार बार एंटनी ब्लिंकन इस बात को सपोर्ट कर रहे थे कि हमारी दोस्ती भारत से बढ़ती जा रही है और हम अपनी दोस्ती को भारत से बढ़ाने में कामयाब होंगे, लेकिन भारत रूस पर हमेशा से ज्यादा भरोसा करता है। ये पूरी खबर इसलिए चौंकाने वाली थी क्योंकि भारत के अल्पसंख्यक के बारे में अमेरिका के पास बहुत ज्यादा रिपोर्ट है और सारे रिपोर्ट गलत हैं। आपकी क्या राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। शुक्रिया।